हेलो नमस्कार सत्सरीयकाल और आप सभी को मेरा सलाम मैं हूँ उज्वल सकसेना और स्वागत है आपका मेरी एक और नई वीडियो में आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ टाटा एल्टरोस की एक्सेशरी几े बारे में और उन accessories के क्या-क्या prices हैं वो भी आपको आज इस वीडियो में पता चल जाएंगे तो इस वीडियो को last तक पूरा जरूर देखें तो वीडियो को start करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप कोई भी new car जैसे कि Altros को खरीदने से पहले अपनी पुरानी car को sale करना चाहते हैं तो आप Cars 24 को prefer कर सकते हैं क्योंकि Cars 24 पर मिलेगी आपको अपनी गाड़ी की best retail value और साथी साथ free RC transfer Cars 24 पर आप घर बैठे बैठे भी अपनी गाड़ी को sale कर सकते हैं जिसके लिए आपको इस वीडियो को description में दिये गए लिंक पर क्लिक करके कुछ अपनी गाड़ी की basic details को fill करना है और फिर देखना एक बात आपकी गाड़ी जब Cars 24 पर list हो जाएगी तो पूरी इंडिया आपकी गाड़ी के लिए बोली लगाएगी और फिर जो भी बोली या फिर मैं कहूँ जो भी प्राइस आपको best लगेगा आप उसी प्राइस पर अपनी कार को sell out कर सकते हैं तो एक बार अपनी गाड़ी को sell out करने से पहले वीडियो का description में दिये गए लिंक पर क्लिक करके Cars 24 पर अपनी गाड़ी का best price जरूर चेक कर लें तो चलिए इस वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं तो चलिए बात करते हैं Tata Altros की Front Profile की Accessories के बारे में तो Front Profile में सबसे पहली Accessory के बारे में बात करूँ तो आप लगवा सकते हैं Front Fog Lamp Chrome Garnishing प्राइस के बारे में बात करूँ तो Front Fog Lamp Chrome Garnishing का प्राइस है Front Fog Lamp Garnishing के बाद Next आप अपने कार की Bumper की Protection के लिए Tata Genon Accessories से Bumper Corner Protector लगवा सकते हैं तो Front End Rear दोनों Bumper की Protection के लिए आपको मिल जाएंगे Bumper Corner Protector जिनका प्राइस है 1615 यानि की लगबग 1600 रुपे तो आप देख सकते हैं इस तरह का लुक आएगा Bumper Corner Protector को लगवाने के बाद Chrome Inserts मिल जाएंगे आपको Bumper Corner Protector में Front Profile में Next Accessory के बारे में बात करूँ तो आप लगवा सकते हैं Front Bumper Garnishing तो इस Garnishing को लगवाने के बाद इस तरह का लुक आएगा Front Bumper का Price के बारे में बात करूँ तो Front Bumper Garnishing का प्राइस है 793 रुपीज यानि के लगवग 800 रुपै तो ये तो बात हुई Tata Altros की Front Profile की Accessories के बारे में और चलिए बात करते हैं Side Profile की Accessories के बारे में और देखते हैं Tata Altros में आप Side Profile में कौन-कौन से Accessories लगवा सकते हैं Tata Genon Accessories से तो Side Profile में सबसे पहले तो आप Lower Variants में Wheel Covers ले सकते हैं तो आप देख सकते हैं Wheel Covers को लगवाने के बाद कुछ इस तरह का लुक आएगा Next अगर आप Tata Altros में Alloy Wheel लगवाना चाहते हैं तो Alloy Wheel का भी Option अविलेबल है Tata Genon Accessories में जिसके लिए आपको टोटल 36,988 यानि कि लगवक 37,000 रुपीज पे करने होंगे तो आप देख सकते हैं Dual Tone Machine Cut Alloy Wheels मिल जाएंगे आपको Tata Genon Accessories में जो आप Tata Altros के Lower Variants में लगवा सकते हैं Alloy Wheel के बाद Side Profile की Next Accessory के बारे में बात करूँ तो आप ORVM Chrome Garnishing लगवा सकते हैं Price के बारे में बात करूँ तो इसके लिए आपको Total 532 यानि की 530 रुपे पे करने होंगे तो आप देख सकते हैं इस तरह का लुक आएगा ORVM Chrome Garnishing को लगवाने के बाद तो आप ORVM Chrome Garnishing लगवा सकते हैं आइड प्रोफाइल की लुक को इनहेंस करने के लिए नेक्स्ट आप अपनी कार में Tata Genon Accessories से Door Visor भी लगवा सकते हैं जिसके लिए आपको Total 2828 यानि की लगवग 2800 रुपे पे करने होंगे तो इस केट में आपको 4 Door Visor मिल जाएंगे तो Door Visor आपको पता है बारिश में Rainwater को Directly कार के अंदर नहीं आने देते Chrome inserts मिल जाएंगे आपको Door Visor में तो इस तरह का लुक आता है Door Visors को लगवाने के बाद तो ये तो बात हुई Door Visors के बारे में Next आप अपनी कार की Site Profile की लुक को enhance करने के लिए Window Frame Kit लगवा सकते हैं तो ये आप देख सकते हैं Window Frame Chrome Kit जिसके लिए आपको Total 3029 यानि की 3000 रुपे पे करने होंगे इस किट में भी आपको 4 पीसिस मिल जाएंगे चारों Window Frame के बेस के लिए तो इस तरह का लुक आएगा Window Frame Kit को लगवाने के बाद तो ये तो बात हुई Side Profile की Accessories के बारे में जो आप Tata Genon Accessories से अपने Altros के लिए ले सकते हैं और चलिए अब बात करते हैं Rare Profile की Accessories के बारे में तो Rare Profile में सबसे पहली Accessories जो आप लगवा सकते हैं Altros में वो है Rare Door Garnish तो इस तरह का लुक आता है Rare Door Garnish को लगवाने के बाद Boot Gate का तो Rare Door Garnish के लिए आपको Total 1061 यानि की लगभग 1000 रुपए पे करने होंगे Next Accessory के बारे में बात करूँ जो आप ले सकते हैं Altros के लिए वो है Parcel Tray तो आप देख सकते हैं Parcel Tray के लिए आपको Total 1747 यानि की 1700 रुपए पे करने होंगे तो आप Lower Variants में अगर Parcel Tray लगवाना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं Tata Genon Accessories से तो ये तो बात हुई Parcel Tray के बारे में नेक्स्ट आप Tata Genon Accessories से अपने Altros के लिए 3D Trunk Mat ले सकते हैं जिसके लिए आपको Total 2621 यानि की 2600 रुपए पे करने होंगे तो ये आप देख सकते हैं 3D Trunk Mat Altros की बेजिंग के साथ रेर प्रोफाइल की नेक्स्ट आक्सेसरी के बारे में बात करूँ तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि Bumper Corner Protector Kit में आपको Front and Rear दोनों ही Bumper की Protection के लिए मिल जाते हैं ये Bumper Corner Protector तो आप देख सकते हैं Rare Bumper में इस तरह से लग जाएंगे Bumper Corner Protector प्राइस के बारे में बात करूँ तो इस किट का प्राइस है 1615 यानि की लगबग 1600 रुपए तो ये तो बात हुई Altros की exterior की accessories के बारे में और चलिए आप बात करते हैं Tata Altros की interiors की accessories के बारे में तो interiors में सबसे पहली और सबसे important accessory जो मानी जाती है seat covers तो Tata Genon Accessories में seat covers के काफी सारे option अविलेवल हैं आज इस वीडियो में मैं आपको total 4 design दिखाने वाला हूँ seat covers के तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ये है पहला design जिसका price है 7,087 यानि की लगबग 7,000 रुपए तो आप देख सकते हैं all black color finishing में मिलेगा आपको ये पहला design पैटर्न देख सकते हैं आप एक बार seat covers पे तो ये तो बात हुई पहले design के बारे में और चलिए अब मैं आपको second design दिखाता हूँ Tata Altros के seat covers का यहाँ पर आप देखेंगे black and red color के combination का यूज किया गया है price के बारे में बात करूँ तो इन seat covers का price है 7,406 रुपीज यानि की लगबग 7,400 रुपए तो एक बार आप closer look ले सकते हैं seat covers का तो यह तो आप देख सकते हैं screen पे दोनों type के design जो मैंने आपको दिखाए first and second और next आप देख सकते हैं तीसरे type का design seat covers का जो आप ले सकते हैं अपने altros के लिए यह design भी काफी unique है जिसके लिए आपको total 7,087 यानि की लगबग 7,000 रुपए पे करने होंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं black and silver color combination का use किया गया है तो एक बार आप overall देख सकते हैं तीसरे type का seat cover design और चलिए अब मैं आपको finally fourth design दिखाता हूँ जो काफी simple है वैसे तो लेकिन यहाँ पर भी black and silver color के combination का use किया गया है price के बारे मैं बात करूँ तो इस seat cover design का price है 6,845 यानि की लगबग 6,900 रुपए तो आप screen पर देख सकते हैं तीसरे और चौथे type का seat cover design तो इस वीडियो में मैंने आपको total 4 design दिखाए seat covers के बाद next accessory के बारे मैं बात करूँ तो आप अपने car के floor को dust and dirt से protect करने के लिए mats ले सकते हैं Tata Genon Accessories से तो यह आप देख सकते हैं Tata Altros के mats price के बारे में बात करूँ तो presently जो आप mats देख रहे हैं उनका price है 1,988 यानि की लगबग 2,000 रुपए और चलिए अब मैं आपको simple mat दिखाता हूँ तो यह आप देख सकते हैं second type का mat जिसका price है 908 रुपीज तो आप अपनी choice के according कोई सा भी mat ले सकते हैं carpet floor mat भी एक important accessory है क्योंकि यह आपके car के floor को protect करती है dust and dirt से तो यह तो बात हुई mats के बारे में इंटिरियर्स की next accessory के बारे में बात करूँ तो car में entry या exit करते time जो car की body पे minor scratches वगएरा के आने के chances होते हैं उससे आप अपनी car की body की protection के लिए skid plates ले सकते हैं तो यह आप देख सकते हैं Eltros के illuminated skid plates प्राइस के बारे में बात करूँ तो illuminated skid plates का price है 2,988 यानि के लगबग 3,000 रुपए तो यह तो बात हुई skid plates के बारे में और चलिए अब अंदर बैठते हैं और बात कर लेते हैं तो अगर आप Tata Eltros का lower variant लेते हैं और Tata Genon Accessories से touch screen infotainment system लगवाना चाहते हैं तो वो भी आप लगवा सकते हैं तो जी हां आप लगवा सकते हैं 9 inch का capacitive touch screen infotainment system जो support करता है Bluetooth, phone link, navigation इस infotainment system को लगवाने के लिए आपको total 27,990 यानि की लगभग 28,000 रुपए पे करने होंगे और उपर आप देख सकते हैं infotainment system तो ये same infotainment system आप लगवा सकते हैं Tata Eltros के lower variants में इस infotainment system का screen size और 9 inches infotainment system के बाद next बात करें speakers के बारे में तो आप देख सकते हैं speakers 280 watts के तो आप total 4 speakers लगवा सकते हैं 4580 रुपीज पे करके speaker size के बारे में बात करूँ तो ये 6.6 inches यानि की 165 mm speaker का size है तो ये total infotainment kit आप लगवा सकते हैं अपने Eltros में जिसमें आपको मिल जाएगा infotainment system और साथी साथ 4 speakers Interiors की next accessory के बारे में बात करूँ तो आप Tata Genon Accessories से Burgeman का mobile holder भी ले सकते हैं जिसके लिए आपको total 770 यानि की लगवग 800 रुपे पे करने होंगे तो ये mobile holder automatic grip के साथ आता है तो ये तो बात हुई mobile holder के बारे में next आप Tata Genon Accessories से God Idol भी ले सकते हैं जिनके prices मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा दिये हैं तो अलग-अलग design के God Idols अविलेबल होते हैं Tata Genon Accessories में next अगर आप अपनी गाड़ी को open area में पार्क करते हैं तो Tata Genon Accessories से car body cover भी ले सकते हैं 3347 यानि की लगवग 3400 रुपे पे करके तो ये आप देख सकते हैं car body cover जो आपको मिल जाएगा Tata Genon Accessories में तो ये थी Tata Altros की accessories तो कैसे लगी आपको मेरी ये वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपनी feedback जरूर दें और अगर आपको Tata Altros की accessories की PDF चाहिए तो आप मुझे Instagram पे DM कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को में यही पैंड करूँगा और हाँ गाड़ी चलाते समय सीट बेल्ट और बाइक चलाते समय हेलमेट लगाने में बिल्कुल न शर्माएं ये आप ही की safety के लिए है तो इस वीडियो में बस यतना ही तो इस वीडियो न शर्माएं